हेलो एवरीवन वेलकम तो अभीपीडिया पावड़ भाई अभी मन्यू आईयस और इन सीशेट प्रिविए सिरीज तोड़े विल डिस्कूस पजल यहां पर देखी क्या है कि देर फाइव कोश्चिन्स ओन दिस पजल फाइव कोश्चिन्स दैट मिन्स की सिद्धा सिद्धा आपके साथे बारे नंबर बन गे आणा डाट मीन्स की पजल पर आपने स्पेशली फोकस करना और जो पजल है पजल भी आप देखेंगे की कि इसली हम सौल कर पाते है अगर हम थोड़ा सा थिहान से अगर हम पजल को करते हैं तो पजल को भूट इसली आप सौल कर सकते यहां पर देखी पजल किया दिया और फाइव परसन इन गुरूप पी क्यों आरेस्टी तो गुरूप है वन डॉक्टर वन लॉयार वन आर्टिस्ट मिन्स की पांच लोगों का लोग हैं उनकी प्रोफेशन गीवन है और साथ में कह रहा है कि उनका स्टेटस भी है क्या कोई म है तो जो हमने माइन में रखना है कि जब भी आपके पास में more than two variable पजल आते हैं तो हमने table बना के उसको solve करना है तो जैसे कि यहां पर हम पहले table बना लेतने हैं इस तरह से देखो same puzzle है ठीक है अब table जो जो variable है वो आप table में लिख लीज़े सबसे पहले उनका नाम थे तो हम पर दूसरा आगया हमारे पास profession and तीसरा उसमें काया कि marital status अब करना क्या होता है आपने कि जो आपके पास direct information है उसको आप इस table में directly put कर देंगे ठीक है और जो information direct नहीं है उसको हम side में no down करते हुए चलेंगे so that जैसे ही उस information से regarding हमें कोई और next clue मिलता है तो उसको हम अपने table के अंदर put कर सके ओके तो देखिए कैसे हम इसको solve करेंगे तो यहाँ पर देखो क्या है the group has five person P, Q, R, S, T पांच लोग हमारे पास कौन है P, Q, R, S, and T done the group has one doctor group के अंदर एक doctor है ठीक है one lawyer एक lawyer है group के अंदर one artist एक artist है ठीक है साथ में आगी क्या की मन है आपके पास P and S are unmarried students अब देखो P, Q, R, S है जब भी आप इस तरह से puzzle करते हो तो उसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है एक variable को आप serial wise देख लिया करो ठीक है कोई भी ले सकते हो अगर आपके पास में कोई भी serial नहीं mention है then doesn't matter तो अब यहाँ पे हमारे पास में पांच लोग थे P, Q, R, S and T ठीक है अब जो information आती मैं साथ-साथ पुट कर रही है देखो कैसे जैसे यहाँ पे का P and S are unmarried student यह है P क्या है student है मैंने यहाँ पे लिख दिया student ठीक है जो direct information उसको directly पूट कर लो आप ठीक है अब उसके बार में कहा T is a man married to one of the group member means group के ही किसी member के साथ में T married हो क्या है man है तो हमें यहाँ से पता चल गया कि T क्या है man है ठीक है अगर T man है तो इन दोनों में से कोई एक woman होगी क्या है T is a man married to one of the group member group के ही किसी member के साथ वो married है साथ में क्या का गया है क्या हो is brother of P क्या हो क्या है brother है P का that means क्या हो भी male है तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि जो R है that is a female जब वो group के किसी member के साथ T married है that means कि R female है and T is spouse of T okay तो इसको मैं circle कर रही हूं female के लिए okay तो यहाँ से हमें क्या information मिली है क्या हो is brother of P अब साथ में ही क्या का गया and is neither doctor nor artist ना तो वो doctor है ना तो वो artist है तो क्या हुआ वो lawyer हुआ तो क्या हुआ है हमारे पास में lawyer है done हाँ जी बिल्कुल clear हो गया क्या है वो lawyer है done अब साथ में का है R is not doctor R doctor नहीं है R doctor नहीं है तो हमारे पास में कौन बच गया एक R है और एक T है that means कि T is a doctor तो T क्या आ गया हमारे पास doctor आ गया तो जो remaining person है that is artist यह दोनो husband wife है कौन T and R that means कि यह दोनो married है हमारे पास confirm है अब रह गया आपके पास क्यों अब क्यों का हमें यह नहीं पता कि यह married है या फिर unmarried है हमने दोनों mention कर लिए जो नहीं पता हाँ जी clear easy है समझ आ गया सभी को तो इस तरह से हमने इसको solve कर लिया किया क्या as simple था कोची नहीं जो जो information given थी directly जो हम put कर पाए उसको हमने directly हाँ पर put कर दिया अब इस पर देखिए question कैसे आई है तो question अगर हम देखे अब same मैंने यहीं पर यहां पर put कर दिया क्योंकि बार-बार फिर otherwise हमें back जाना पड़ेगा देखिए यही थी हमारी अब देखूं क्या है कि who is doctor doctor कौन है तो doctor अभी हमने किया था क्या था T is a doctor देखो same है मैंने कुछ different नहीं किया तो यहां पर हमें पता है कि T क्या है doctor है so answer will be T पजल के case में यही होता है कि एक बार हम पजल बना रहे है तो उस time पर थोड़ा सा आपका time लगता उसके बाद जितने भी question है just tick-tick करके answer आ जाएंगे आपके तो यहां पर देखिए T क्या है doctor है next question देखते है next question क्या था यहां यहां पर क्या आजाएगा हमारे पास T is the spouse of R clear तो T आजाएगा next question is what who is lawyer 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 कौन था हमारे पास क्या हूँ अभी हमने solve किया था क्या हूँ brother था P का और उसने क्या का था कि ना तो वो doctor है ना ही वो क्या है artist है तो क्या था lawyer था तो क्या हूँ क्या आगया हमारे पास में lawyer next question is what who of the following is definitely a man man कौन है अब देखो जो P और क्या हूँ P और S है P और S क्या थे student थे बट इनका अमारे पास में gender नहीं given था ठीक है ना दूसरा क्या था आपने पास में कि हंजी T doctor था और that is married to R तो यह female है तो male कौन-कोन है एक तो क्या हूँ male है और एक T male है यह दोनों हमें confirm है अब question के अंदर options हम देखते है तो options में क्या है P, S क्या हूँ तो P नहीं पता हमें, S नहीं पता हमें, ठीक है क्या हूँ, क्या हमें confirm है that is a male तो क्या आजाएगा आपके पास में C, option C, क्या हूँ is the confirm answer क्या हूँ is a male, yes clear, हाँ जी, सभी को clear है, okay, उसकी बाद next देखते है, yes, there is next puzzle on the screen, yes, again, अभी मैंने आपको पता है जब भी कोई puzzle आती तो सबसे पहले हमने देखना है कि एक, at the first glance हमने देखना है कि जो हमारी puzzle है किस पर बेस्ट है, ठीक है, क्योंकि हमारे पास इतना time नहीं होता है exam के अंदर, अभी मैं समझा रही हूँ, step by step आपको समझा रही हूँ, बद जब खुद से करना है तो उस time पे, हमने क्या रहान रखना है कि इतनी जल्दी आप उसको read कर सकते हो, ठीक है, तो first glance में हमने यह देख लेना है कि मेरी puzzle कि इस पर बेस्ट है, ठीक है, अब यहाँ पर देखे, देखे हमें पता है चल रहा है, six boxes, box puzzle है, आपके पास ABCDEF has painted six different colors, means कि हमारे पास में name given है और उसके बाद उनके colors भी given है, क्या violet, indigo, blue, green, yellow and orange, okay, and these are arranged from left to right, that means what, कि हमें arrangement का भी यहाँ पर ध्यान रखना है, उसने काया कि left to right, ऐसे ही हमने directly put कर सकते, जैसे last puzzle थी हमारे पास, तो हमने यहाँ पर PKO RS को हमने directly put कर दिया था, because उसके अंदर कोई भी उसकी direction नी mention थी, ना ही कुछ ये mention था कि पहले कौन आएगा, बाद में कौन आएगा, तो हमने directly लिख दिया था, but यहाँ पर देखिए, उसने क्या कहा है, कि they are arranged left to right, ठीक है, that means कि हमें arrangement को भी mind में रखना है, उसके बाद है, इधर kept painted और the color in the same order, कह रहा है कि ज़रूरी नहीं है, कि वो same color है, जो हमने यहाँ पर गिया है color का order, वो order same है, या ना ही उनका, जो box है, box same order में है, वो ज़रूरी नहीं है, ठीक है, आगे क्या दिया, each box contain a ball, any one of the following six games, अब उसके अंदर अलग-अलग balls भी है, अब यहाँ से हमें पता चल गया है कि multivariable puzzle है, table based बनेगी है हमारी, ठीक है न, तो कौन-कौन सी है, this is cricket, hockey, tennis golf, football and volleyball, okay, not necessarily in the same order, the golf ball is in boiler box, अब देखो, यहाँ तक अब जब मैंने पढ़ लिया इसको, यहाँ से लेगे यहाँ तक, तो उसके बाद में अपनी puzzle को साथ में solve करना शुरू करो, ठीक है, क्योंकि बार-बार read करने का कोई फाइदा नहीं है, बार-बार आप read करो, टाइम ज इतने variable है हमारी puzzle के अंदर, ठीक है, तो उसके बाद हम table बनाएंगे, टेबल में हम यहाँ पर क्या क्या ले सकते हैं, जो box है, box का name, second, हम color लेंगे, और क्या ले सकते हैं, color के बाद में, एक और प्वी point है हमारे पास में, कि उसके अंदर कौन सी game की ball है, ठीक है, एक game ball होग और color हो गया, is it clear, अब देखो, अब हम इसके अंदर put करते हुए चलेंगे, अब उसने जो कहा था कि a, b, c, d, e, f है, तो यह a, b, c, d, e, f में से name हो सकता है उसका, और जो colors है, colors यहाँ पर, क्या था, अपने पास में, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, यह मैंने color ले लिए, और साथ में उसन अब हमने क्या करना, जो information है, उसको put करते हैं, तो देखो, information का मैंने अभी आपको बताया, क्या करना है, कि जो directly information put होते है, उनको directly put करेंगे, और जो नहीं, उनको side में note down कर लेंगे, ओके, तो देखते हैं, first क्या है हमारे पास में, हाँ जी, देखो, point क्या है, यहाँ से हम the golf ball is violet box, golf ball, violet box के अंदर, अब मुझे नहीं पता कि मैं violet कि इसको लो, इसको लो, इसको लो, इसको लो, ठीक है, और कहाँ पे, तो जो information नहीं है, उसको हम side में लिख लेंगे, ठीक है, क्या का है, golf ball, golf ball is in violet box, ball is in violet box and not in box D, और D के अंदर नहीं है, तो मैंने यहाँ पे D लिख के इसको cross कर दिया, okay, next information is what, the box A which contain, the box A which contain tennis ball is orange in color and at the extreme right, अब यहाँ पे हमें क्या information है, extreme right, that means कि मैं अपनी table में इसको फुच कर सकती है, ठीक है, तो क्या काया उसने, कि the box A, box A, name, name के साथ मैंने यहाँ पे name लिख लिख ल, box A, ठीक है, which contain tennis ball, तो यहाँ पे क्या है, हमारे पास में tennis की ball है, तो मैंने यहाँ पे tennis लिख दिया, done, ball is orange in color, तो यहाँ पे हमने orange लिख दिया, हाँ जी, बताईए इसमें कोई doubt, बिल्कुल clear है, आगे देखिए, second information के है हमारे पास, the hockey ball is neither in box D nor in box E, hockey ball, second है hockey ball, के रहा है कि neither in box D nor in box E, ना तो वो D के अंदर है, ठीक है, और ना ही वो E के अंदर है, done, next देखिए, next is the box C having cricket ball, and is painted green, अब C की हमारे पास में क्या information है, कि जो C है, उसके अंदर cricket की ball है, ठीक है, और जो की green color से color भी given है, बट अब मुझे नहीं पता है कि मैं पूट कहाँ पे करूँ, ओके, आगे देखिए, और क्या information given है, the hockey ball is neither in, the hockey ball in the box painted neither blue nor painted yellow, करे कि जो hockey ball है, ना तो वो कैसी है, हाँ जी, जो hockey ball है, ना तो वो क्या है, आपकी blue है ना ही yellow है, तो hockey ball के बदिए, हमने यहाँ पे information mention करी थी, हम यहीं पे साथ में लिख लेते हैं, कि भी यह blue भी नहीं होगी, और कैसी नहीं है, yellow भी नहीं है, ओके, आगे है the box C is fifth to the right, fifth to the right, अब यहाँ से fifth number पे यहाँ पे बात कर रहा हो, ठीक है, box C, C हमने यहाँ पे लिखा, right, अब देखो, पहले हमारे पास में जो C है, C की और भी कुछ information थी, उसको हम यहाँ पे पूट करेंगे, इसको बाद में देखेंगे, C के लिए हमारे पास क्या information थी, C, cricket की ball है, C box के अंदर cricket ball है, and that is of green color, तो यहाँ पे हमने green mention कर दिया, done, अब इसके बाद की information देखते हैं, C is fifth to the right, and next to the box B, B की next है, that means की यहाँ पे क्या आएगा आपके पास, B आएगा, done, अगे information क्या है, the box B contain volley ball, B के अंदर कौन सी है, volley ball है, done, the box containing hockey ball is between the boxes containing golf and volley ball, golf और volley ball के बीच में hockey की ball है, तो golf यहाँ पे volley ball है, यहाँ पे बीच में कह रहा, hockey ball है, तो hockey यहाँ पे आजाएगी, done, और यहाँ पे क्या आजाएगा फिर आपके पास में, हाँ जी, उसने क्या कहा था, कि यहाँ पे between the box is golf and volley ball, तो यहाँ पे आजाएगा आपके पास golf, done, हाँ जी, यहाँ तक बिलकुल के लिए हरे हैं, हाँ जी, किसी को कोई भी doubt हो, तो जो information थी, अब देखो, मैंने सारा read कर दिया, जो जो information में directly मैंने put करी, थी, वो directly put कर दिया, जो हमारे पास other information थी, वो हमने side में note down कर लिया, अब बारी आती है कि side से information को यहाँ पे put करने की, तो कैसे करेंगे, अब पहले यह देखो, कि जो हमारी table के अंदर, जो blank है, जो जो भी blank spaces रहेगे, उसको हम कैसे fill करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे five places तो मेरे fill है, एक remaining है, जो remaining है, that means कि, जो remaining bowl है वही यहाँ पे आएगी, ठीक है, तो हम हमारे पास में six bowl थी, cricket, hockey, tennis, golf, football and volleyball, बाकी तो यहाँ पे आगई है, रह गई है कौन सी, football, तो यहाँ पे क्या आजाएगी हमारे पास में, football आजाएगी, yes, clear, अब देखिए, दूसरा जो point है, दूसरा point यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या था आपके पास में, हाँ जी, जो golf की bowl है, that is of violet color, that means यह गोल्फ है, तो यहाँ पे क्या आजाएगा, violet color आजाएगा आपके पास में, done, अब hockey जो है, ना तो वो blue है, ना तो वो yellow है, क्या था हमारे पास, देखो, यहाँ पे हमने information नोट डाउन करी थी, कि जो hockey है, that is not blue, not yellow, ना तो blue है, ना तो yellow है, that means कि blue और yellow को छोड़ के, blue यह नहीं है, yellow नहीं है, violet नहीं हो सकती, green नहीं हो सकती, orange नहीं हो सकती, that means कि जो एक remaining color है, वो यहाँ पे आएगा, और remaining color कौन से हमारे पास में, indigo, that means कि hockey जो है, that is of indigo, अब जो हमारे पास में दो color है, यह एक है blue और एक है yellow, इनके बारे में और कोई information नहीं है, that means कि यहाँ पे blue आएगा, यहाँ पे yellow आएगा, इसी तरह से यहाँ पे blue आएगा, means कि अगर यहाँ पे blue आएगा, तो यहाँ पे yellow आजाएगा, अगर यहाँ पे yellow आएगा, तो यहाँ पे blue आजाएगा, तो बच गया क्या? F, that means कि यहाँ पर क्या आएगा, हमारे पास F आएगा, ओके, जो next point था, क्या था कि जो golf है, violet color के पट वो D नहीं है, that means कि golf के साथ यहाँ पर D आनी सकता, तो D के लिए कौन सा space बच जाएगा, तो D यहाँ पर आजाएगा, done, now there is one color, sorry one box, कौन सा box रह गया, A, B, C, D, बच गया E, यहाँ पर आजाएगा, हाँ जी clear सभी को, हाँ जी puzzle solve है आप लोगो की, बिलकुल clear होगी, जो जो information given है, उसको put करते वे जाएगे, जो information directly put नहीं और है, उसको हम side में note down करते जाएगे, जैसे ही कोई clue मिलता है, उसको हम यहाँ पर put कर देंगे, ओके, अब इस पर questions देखते हैं, कि question क्या आप उच्छे गए है, देखे, same है, जो अभी मैंने आपको puzzle दी है, अब यहाँ पर देखे, solution, ताके हमें बार-बार ना जाना पड़े, वही solution मैंने यहाँ पर आप लोगो के लिए देखे, अब यहाँ पर देखो क्या है, विच वन अब देखो क्या है, विच वन अब पर फॉलोइंग बोक्स कंटेन गोल्फ बोल, गोल्फ के बॉल कहाँ पर तो गोल्फ यह था हमारे पास, और गोल्फ के बॉल कौन से बोक्स के अंदर है, E के अंदर, so E will be the correct answer, that means कि option B, ओके, yes, next देखे, next is, विच विच व फॉलोइंग स्टेटमेंट इस आर करेक्ट करा कौन सी कलर, अब देखो, first क्या है, D is painted yellow, अब D पर आते है, D देखे क्या है, D क्या है, blue yellow, हमें confirm नहीं है, तो हम कैसे क्या देंगे कि yellow है, that means कि यह wrong है, F is painted indigo, F is painted indigo, तो यहाँ पर देखे, F indigo है, that means कि यह correct है, okay, answer आगया आपके पास में, फिर भी next check कर लेते, वैसेत answer आगया, B will be the correct answer, B is painted blue, B, blue कैसे क्या देंगे, हाँ जी, यहाँ पर blue भी हो सकते है, yellow भी हो सकते है, दोनों की possibility है, that means कि यह भी wrong है, all of the abu तो होई नहीं सकता, because दो wrong है, I mean, done, yes, next देखे, the football is in the box, of which color, football, yes, this is football, और यहाँ पर देखे, अपने पास में, football का अगर color देखे, this can be blue or yellow, यहाँ तो blue हो सकती है, यहाँ फिर yellow हो सकती है, and in the option we have blue, indigo, yellow and can't be determined, तो अब यहाँ पर देखो, हम determine नहीं कर पारे, कि blue है या yellow है, so answer के आजाएगा, can't be determined, so C will be the correct answer, done, yes, next देखे, next is, next puzzle, next puzzle है आपके पास में, हाँ जी, next puzzle में क्या है देखे, again there are three questions based on this puzzle, and this is the puzzle, अब puzzle का मैंने अभी कहा, puzzle को देखे, सबसे पहले हमने यह देखना है कि कैसे उसको solve करना है, बाके की information directly put करेंगे, table बनानी है, हमने क्या method यूज करना है, ठीक है, तो यहाँ पे देखो क्या है, क्या भें, three friends, A, B, C, Matt, three friends है मिलते हैं, that means कि तिनों के name हमारे पास given है, it was found, each of them wore an outfit garment of different color, means कि outfit garment भी है, given हमारे पास में और colors भी given है, the random order, the garments is jacket, sweater and tie and the colors are blue, white and black, यहां तक हमने read कर लिया, उसके बाद में देखो क्या है, their surnames is in random order, उसके बाद उनका surname भी given है, that means we have one another variable, that is a surname and the surnames are Ribroy, Komar and Singh, okay, that means कि अभी हमारे पास में four variable की puzzle होगे, their name, ठीक है, outfit, color of the outfit and the surname, a four variable puzzle है, that means कि हम table बना के solve करेंगे, तो इसको अभी नहीं read करना, मैंने अभी आपको बता है, जैसे हमें information मिलती है, उसके बाद में हम क्या करेंगे, टेबल बनाएंगे और इस टेबल के अंदर इस information को put करेंगे, तो बार-बार read करने से अच्छा क्या है, पहले टेबल बनाते, तो टेबल में मुझे क्या क्या चाहिए, उसके बाद में उसमें क्या क्या outfit, outfit के अंदर हमारे पास में given था क्या? स्वेटर, jack and and tie, color blue, white and black, and the surname was ribbroy, kumar and sing, डन? अब हमारे पास जो further information, उस information को हमने यहाँ पे put करना है, डन? तो देखो क्या है, first information क्या given आपके पास? neither be nor ribbroy wore a white sweater, अब यहाँ पे neither nor का है, that means कि जो be है और ना तो be ना तो ribbroy, अब नाम से जो statement है, statement से हमें क्या पता है चल रहा है, be एक different person है, ribbroy एक different person, मतलब कि ribbroy बी नहीं है at least, ठीक है? क्योंकि neither nor आ गया आपके पास है ना, wore a white sweater, अब यहाँ से क्या confirmation मिली है मुझे? कि जो be है ना तो वो ribbroy है, ribbroy नहीं है वो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई दूसरा person है जिसकी बात कहर रहा हूँ, wore a white sweater, यहाँ पे sweater भी नहीं आएगी और white भी नहीं आएगा be के लिए, first statement से यही conclusion निकले है हमारे पास में, next statement क्या है, c wore a tie, c ने type नहीं है तो c के लिए ह हमारे पास आगया tie, okay, sing's garment was not white, अब देखू, sing का garment white नहीं है, यह काया उसने, अब एक point और, यहाँ पे काया कि sing's garment was not white, sing का white नहीं है, sing का white नहीं है, that means कि यहाँ पे sing भी नहीं आएगा, ठीक है ना, हाँ जी, sing का white नहीं है, clear, अब यहाँ पे देखो, sorry, हाँ जी, ध्यान से देखे, यहाँ पे उसने क्या काया, कि sing का white नहीं है, यहाँ पे white है, that means कि यहाँ पे sing आ सकता है, यहाँ पे कहना कि white नहीं आएगा, यहाँ पे white नहीं आएगा, sing का भी white नहीं है, that means कि हमारे पास में sing आ सकता है, sing आ सकता है, बट अभी हम नहीं लिखते, आगे देखो क्या कह रहा है, का मैरा कुमार डज नोट वियर जैकेट, कुमार ने जैकेट नहीं पहनी हुई, अब यहाँ पे स्वेटर नहीं आ सकती, यहाँ पे स्वेटर नहीं आ सकती, ठीक है, टाई यहाँ पे आगी, that means what, कि जो स्वेटर है, स्वेटर यहाँ पे आएगी, यह पॉइंट क्लियर हो गया, अब टाई यहाँ स्वेटर है, यहाँ पे क्या आएगा फिर, जैकेट आएगा यहाँ पे, ओके, जो दूसरा पॉइंट था वो था, कि कुमार डज नोट वियर जैकेट, कुमार ने जैकेट नहीं पहनी हुई, कुमार ने जैकेट नहीं पहनी, that means कि यहाँ पे कुमार नहीं आ सकता, ठीक है, और साथ में उसने, अभी हमने पढ़ा कि सिंग का वाइट नहीं है, यहाँ पे वाइट नहीं आ सकता, that means कि यहाँ पे सिंग आ सकता है, तो यहाँ पे बचा हुआ कोन है, सिंग, तो यहाँ प हमारे पास में रिब्रोई नहीं आए यहां पर हमारे पास आगया सिंग और उसने काया कि कुमार ने जैकिट नहीं पहननी हुई कुमार ने जैकिट नहीं पहननी हुई तो यहां पर हम कुमार को नहीं कर सकते थे तो यह आगया आपके पास सिंग ठीक है Next देखिए, Rebroy doesn't like to wear black color. Rebroy को black color पसंद नहीं है. Rebroy को white भी नहीं पसंद, Rebroy को black भी नहीं पसंद, that means की Rebroy को कैसा पसंद है? Blue पसंद है. कौन सा आगे हमारे पास जो तीसरा कलर है रिब्रोई के लिए कौन सा आजाएगा हमारे पास ब्लू कलर आजाएगा हाँ जी अब आगे देखी क्या है करें इज फ्रेंड वोर ओनली वन आउटर गार्मेंट डैट इस ओप ओनली वन कलर जो की सिरफ एक कलर का होगा ठीक है बिल्कुल अब उसने कहा था कि जोने वाइट स्वेटर नहीं पहनी हुई है तो स्वेटर के साथ में ओविएसली क्या आएगा फिर वाइट आएगा तो यहाँ पे अपने पास में वाइट आजाएगा ठीक है अब यहाँ पे वाइट आजाएगा यहाँ पे अपने पास में वाइट आगया अब उसने काया कि जो रिब्रोई है रिब्रोई को वाइट पसंद नहीं है दैट मींस की रिब्रोई यहाँ पे नहीं आएगा नहीं आ सकता That means कि रिब्रोई कहां आजाएगा यहां आगया और उसको क्या आजाएगा Black भी नहीं पसंद अब दो कलर बच्चे एक white और एक black ठीक है ना तो उसको black भी नहीं पसंद That means कि क्या रह गया उसके लिए blue रह गया तो blue यहां पर आजाएगा रह गया black color तो black color हमारे पास में यहां पर आजाएगा और जो third surname था That was Kumar तो Kumar आपका यहां पर आगया हां जी बोलिए कोई doubt इसके अंदर मिल्कुल clear तेखिए जो इसके अंदर जो main point है जो इस puzzle के अंदर जो वो है यह बला Neither be nor ribroy तो यहां पर ध्यान रखना है कि जो B है और रिब्रोई है वो same person की बात नहीं हो रही दो different person के लिए बात हो रही है यहां पर कि ना तो B ना तो रिब्रोई Done तो एक रिब्रोई अलग आगया और B अलग आगया That means कि यहां पर यह रिब्रोई किसी भी हाल में नहीं हो रही है ठीक है दूसरा यहां पर कह रहा है white sweater White और sweater दोनों कठे आएंगे तो यहां पर हमारे पार जैसी sweater आएगा तो हम यहां पर इसको white put कर लें हाँ जी clear So, अब हम क्या करते है question तेखने इसके उपर देखी यही है हमारे पास है What is the question? What is C's surname? C का surname क्या है तो C का surname क्या था? Ribbroyal, okay so answer will be Ribbroyal Next one is what is the color of tie? Tie का color क्या है? So, tie का color क्या है था हमारे पास? Blue So, blue option B will be the correct answer. Next one is who wore the sweater? Sweater किसने पैन विया? To sweater किस के लिए आया था? हमारे पास A के लिए So, A तो यहां पर आ जाएगा हमारे पास A will be the correct answer हाँ जी clear है सभी को? हाँ जी To, I think सभी को point A के point clear हो के ता अगर देखिया अब puzzles के अंदर आप easily कर पार हो तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो description में puzzle के लिए भी आपके पास link available है आप पूरा puzzle के उपर यह कर सकते हैं कि पूरा puzzle ले सकते हैं उसके अंदर आपको practice questions मिल जाएंगा और practice करो बस मैं तो यही कहती है कि puzzle के लिए mainly practice है आप practice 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 करिए ठीक है और description में link available है अगर आपको इसकी PDF चाहिए या आपको practice के लिए test भी available है तो test के लिए भी आपने क्या करना है कि यह हमारा free course है जो previous year का free course है आप इसको register कर सकते हो registration के बाद आपको lecture की PDF as well as test attached with each lecture okay sabhi आपको label हो जाएगा हां जी question solve हो गया so it was all for today thank you so much